हेलो फ्रेंड, वेलकम टू MKS वेजिस क्लासिस आज हम डिसकस करने वाले हैं वेरेशन इन जी तो जी में जो वेरेशन आता है वो किन किन कंडिशन से आ जाता है वो देखते हैं हाइट डैट फ्रम सर्फेस अगर हम अर्फ सर्फेस से कुछ हाइट पर उपर जाएंगे या डैफ में नीचे जाएंगे तो हमारा जो जी है जी पर एफेक्ट पड़ेगा ठीक है देखते हैं जी गड़ता है या बढ़ता है शेप और अर्थ की सेप की बज़ए से भी सब्सक्राइट जाते हैं तो ग्रेवटी पर क्या बैरेशन पड़ता है कि देखिए अर्थ मास एम और यहां से यहां तक परसन की जो डिश्टेंस है वो कितनी है और सर्फेस से हाइट ले लिए हमने एच ठीक है अगर इसकी रेडियस है आर ही है तो आरी प्लस हमारा क्या ह अगर हम बात करते हैं इस पॉइंट और इस पॉइंट के लिए तो क्या होगा हमारा म से में हमारा क्या हो जाएगा? cancel हो जाएगा तो g-dash-scal-to क्या होगा gme upon r square और this is r, r e plus h, तो क्या होगा g-scal-to gme upon r e plus h का square, as we go above earth surface, r increase करेगा तो gravity क्या होगी? decrease क्योंकि r increase करेगा तो gravity क्या होगी? decrease, तो हम इतना समझ चुके हैं, अगर earth surface से ऊपर जाते हैं, तो gravity है, acceleration due to gravity, वो क्या होता है? अपका decrease होता है, तो g-scal-to हमारा क्या है? gme upon r e plus h का square, ठीक है? तो g-scal-to g r e square upon 1 r e plus h का square, कहने को मतलब gme, g क्या है? universal, ठीक है? constant m e क्या है? mass of the earth, तो अभी हमने relation देखा था, gme is equal to g r e square, small g r e square यह किसके लिए है था? अरth surface पर तो कितना हो जागा? g r e square upon r e plus h का square, अगर हम यहां से r e common लेंगे, तो r square common आएगा r square से r square cancel हो जाएगा तो s called to क्या बचाएगा? g upon 1 plus h upon r e का square, if h less than r e then g dash is equal to g 1 plus h upon r e का power minus 2, कहने का मतलब h जो term है, r e की respect में, कैसा है? very small तो यह पूरा term ऊपर जाएगा, तो power plus वाली किसम हो जाएगी, minus में convert हो जाएगी तो एक theorem होती है मैंत में 1 plus x की power n is equal to 1 plus nx कहने का मतलब, अगर x जो term है, 1 से बहुत small है तो n का आगे multiply हो जाएगा, 1 plus nx तो similarly इसमें भी है g dash is equal to g 1, power कितनी minus 2, power इसके आगे आजाएगी तो plus minus कहा हो जाएगा, minus 2 h upon r e, तो एक formula यह भी है आपका, और एक formula यह भी है आपका इसमें question देख लेते है find the height above earth surface where g drops to 31% of earth surface मतलब किस height पर जाकर के, जो gravity है कितनी drops हो जाएगी है, 36% 36 है यह, कितना है, 36% तो earth surface से उपर जाने पर gravity का formula क्या होता है, g dash is equal to g dash upon 1 plus, g dash is equal to g upon 1 plus h upon r e का square तो वहाँ पर gravity कितनी होगी, 36% रह गई है, कितनी रह गई है, 36% तो 36 रह गई है, कितने मैं से, 100 मैं से, अगर हम percentage की बात करते हैं, तो percentage के लिए 100 लेते हैं, तो earth surface पर 100 थी, तो h height पर जाकर कितनी हो गई है, 36, 36, 36 g is equal to g upon 1 plus h का r का whole square, h upon r का whole square, इसको जब cancel out करेंगे, तो कितना आएगा हमारा, 9 upon 25, ठीक है, अब अगर हम इसका क्या लेने, अंडर रूट लेने, या फिर ऐसा करो, इस टर्म को इधर ले जाओ, तो 1 plus h r e का whole square, is equal to 25 upon 9, जब इसके square अटाएंगे, तो अंडर रूट लग जाएगा, 25 का कितना भार आएगा, 5 upon 9 का कितना आएगा, 3, तो h upon r is equal to 5 upon 3, और 1 उदर जाएगा, तो मानस का होगा, तो h is equal to 2 by 3, तो h is equal to क्या होगा, r का multiply की खर दीजिए, 2 upon 3 r, तो कहने का मतलब, जब अर्थ सर्फेस से 2 by 3 r, height पर जाएगे, तो हमारी gravity कितनी हो जाएगी, 36% रह जाएगी, thank you friend.